सो हे गाइस, क्या सब सभी लोग, I am back with a new game play video. और गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट, बट इस बार जो है ना मैं सर्वाइवल के अंदर हाउस बनाने वाला हूँ। और सर्वाइवल के अंदर हाउस बनाना यार थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट ये विलेज के अंदर मैं आया था, यहाँ पर मुझे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिख रही हैं। जो मेन मेन चीज़ें हैं मैं यहाँ से ले लेता हूँ। वैसे इतनी सारी चीज़ें नहीं लूँगा जिससे मेरा खुद का ही घर बन जाए। तो भाई मैंने जो है ना यहाँ से सिर्फ और सिर्फ एक टॉर्च ले लिया है, और बाकी मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि मुझे जो है ना कहाँ पर घर बनाना है। वैसे मैं जो है ना बिल्कुल विलेज के थोड़ा सा ही दूर बनाऊंगा, अगर ज़्यादा दूर बनाऊंगा तो यार मुझे जो है ना प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, क्योंकि मुझे विलेजर्स भी लेकर आने पड़ेंगे थोड़े बहुत। तो जो है ना यहाँ पर से थोड़ी सी जो है ना मुझे शीप मिल रही है। सबसे पहले यार ये तीन तीन शीप हैं, यहाँ से अगर मैं शीप तीनों के तीनों ले लेता हूँ तो मुझे जो है ना एक बैट तो बन ही जाएगा। तो एक तो ले ली, इधर दूसरी भी आ जाए, इधर आ इधर आ, ओहो भाई मिल गई, दूसरी भी मिल गया। ओ भाई सामने आ रही है दूसरी, एक मिनट, जब मैंने दोनों को मारा तो तीसरी भाई चुपके से निकल गई। सबसे पहले इसे ही मारता हूँ, रुको ये कैसे भाग रही है, अबे ये ऊपर ऊपर चढ़ रही है, रुक जा, इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ जल्दी चल। तो यहाँ से मेरे पास जो है ना तीन वूल हो चुके हैं। मेरे को जो है ना एक बैट तो मेरा आसानी से बन जाएगा, बट मैं सोच रहा हूँ जो है ना सबसे पहले एक जगह ढूंढ लेते हैं सबसे बढ़िया। अभी जो है ना यहाँ पर कोई भी ज़ॉम्बी नहीं आएगा, क्योंकि जो है ना यहाँ पर अभी आयरन गोलम स्पॉन है, और साथ ही साथ जो है ना यहाँ पर विलेजर्स भी अभी उठे हुए हैं यार, पता नहीं क्यों सो नहीं रहे हैं। तो अभी जो है ना मुझे सबसे पहले वाला पेड़ काटना पड़ेगा। और सबसे मेन बात तो यार यहाँ पर ये है कि यहाँ पर जो है ना कोई भी पेड़ नहीं है, मतलब ये वाला जो पेड़ मुझे मिल गया, बाकी जो है ना यहाँ पर कोई भी पेड़ नहीं है। सबसे पहले मैं एक बार क्राफ्टिंग टेबल बना लेता हूँ। तो मुझे जो है ना यहाँ पर सबसे पहले तो ये चीज़ देखनी पड़ेगी कि मैं जो है ना वुड वाला घर बनाऊंगा, बट यहाँ पर तो कोई पेड़ ही नहीं है। सबसे पहले यार मैं यहाँ से टूल्स बना लेता हूँ, और जो है ना हमें बाद में जो है ना आगे जाना पड़ेगा या फिर जंगलों में जाना पड़ेगा, वहाँ पर जाके मुझे जो है ना वुड इकट्ठे करके लानी पड़ेगी। तो यहाँ पर से मुझे तीन वुड तो मिल गए, टॉर्च लगा लेता हूँ। वाह भाई वाह, बढ़िया लग रहा है यार, मुझे तो यकीन ही नहीं था। टॉर्च अच्छा हुआ मैंने ले ली यहाँ से। तो अभी जो है ना शायद कोई ज़ॉम्बी अपने पास आएगा नहीं। यहाँ पर नीचे केव जा रही है यार, रुको, अगर मैं इस केव के अंदर जाता हूँ मुझे बहुत सारा सामान मिल जाएगा, बट अभी मेरे पास जो है ना कोई भी टूल नहीं है कि मैं अगर कोई मुझे मिल भी जाता है तो मैं उसे कम से कम मार तो सकूं। तो सबसे पहले यार यहाँ से जो है ना जितनी भी सारी की सारी वुड है मैंने जो है ना यहाँ से इकट्ठी कर ली है, बस ये लास्ट थी और ये भी मुझे मिल गई। अब मैं यहाँ से बहुत सारे प्लैंक्स बना सकता हूँ, बट यहाँ से जो है ना सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल से अपना सामान बना लेता हूँ। तो मैं प्लैंक्स थे वो मैंने कितने सारे निकल गए, कम से कम ट्वेंटी तो हो चुके हैं मेरे पास। अब मैं जो है ना यहाँ से देखता हूँ, सबसे पहले तो मुझे स्टिक बनानी है। स्टिक बनाने के लिए मुझे नीचे की तरफ रखने पड़ते हैं, और मैं यहाँ से दो बार स्टिक निकाल लेता हूँ और यहाँ से बना लेता हूँ। अब जो है ना यहाँ पर पिकेक्स बना लेता हूँ। मैंने कम से कम जो है ना आठ स्टिक तो बना ली है, जिससे मैं कम से कम दो से तो तीन बना लूँगा आराम से पिकेक्स। ठीक है, मेरे पास जो है ना अभी दो पिकेक्स हो चुकी हैं, वो भी वुडन वाली, पर ये जो है ना जल्दी खत्म हो जाएंगी, तो इसलिए मुझे एक काम करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पर से स्टोन ढूंढना पड़ेगा। विलेजर्स के पास बहुत सारे स्टोन है, पर अभी जाऊंगा तो शायद मुझे आयरन गोलम उड़ा दे। और सामने शिप है क्या? वैसे ये जो है ना मुझे जाना नहीं चाहिए, वहाँ पर कोई शिप नहीं है, अगर मैं जाता हूँ तो शायद बचूंगा नहीं। सबसे पहले मुझे एक काम करना है, सामने की तरफ मुझे खाना दिख रहा है और बहुत ज़ोर की पड़ी हुई, पर सामने जो खाना है सबसे पहले इसे लूट लेता हूँ। वैसे ये बनता कैसे है, ठीक है हम लोग इसे बाद में देखेंगे।
बाकी अगर हम लोग घर बना लेते हैं उसके अंदर रख देंगे, और अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम इसे बनाना भी सीख लेंगे। तो सबसे पहले मैं सोच रहा हूँ 2 या 3 में कुछ नहीं होगा, मैं सारा का सारा यहाँ से उठा लेता हूँ, क्योंकि यार यहाँ पर बहुत सारा खाना है। वैसे मैं सोच रहा हूँ आगे की तरफ भी बहुत सारा खाना रखा होगा, इन इतना उठाऊंगा तो इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ठीक है भाई, इतना सारा खाना मैंने उठा लिया है। वैसे कितने सारे होंगे एक बार कलेक्ट करके देखता हूँ ये मैं। इनके पास इतने सारे थे यार, मतलब ये कुछ करते वरते नहीं है क्या, कुछ खाना वाना इसका बनाते भी नहीं है कि मैं वही चीज़ लेके चले जाऊँ। पर अब इन्होंने जो है ना ऐसे ही रख रखा था ये सामान। सबसे पहले रो मटन खाते हैं, क्योंकि मेरे को जो है ना अभी शायद ये शीप से मिला था, तो जो भी ठीक है भाई मुझे यहाँ से मिल गया। बट अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ से जो है ना सबसे पहले मुझे एक बेड ढूंढना है जिसके अंदर जो है मैं अपना रिस्पॉन पॉइंट सेट कर सकूँ कि अगर जैसे मैं कोई मुझे मार भी देता है तो मैं यहीं पर ही रिस्पॉन हो जाऊँ। तो यहाँ पर कोई बेड भी मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर विलेजेस बहुत सारे हैं, पर जो है ना यहाँ पर बेड कम है और साथ ही साथ जो है ना घर भी कम है। तो ये वाला एक बार चेक करके देखता हूँ। ओके, यहाँ पर मुझे चेस्ट मिली है, देखते हैं चेस्ट के अंदर क्या होगा। ओके भाई क्या हो सकता है, वेट ये खाली मैप है यार, इसके अंदर कुछ भी नहीं मिलेगा मुझे। तो वैसे मैं चेस्ट भी उठा लेता हूँ, मुझे ज़रूरत तो पड़ेगी, मैं बना सकता हूँ, पर मैं जो है ना अभी यहीं से उठा लेता हूँ। तो ठीक है, यहाँ पर जो है ना मुझे स्टोन भी दिख रहा है यार, मैं स्टोन अभी यहाँ से नहीं लेता हूँ क्योंकि रात का टाइम है। अभी जो है ना इन लोगों को सोने देते हैं, कभी कोई ज़ॉम्बी आके इन विलेजर्स को ठोक दे। तो जो है ना यहाँ पर जो है ना मुझे ओक दिख रही थी, मैंने ओक भी उठा ली। ये मैप मशीन का मैं क्या करूँगा यार, मैप नहीं चाहिए मुझे। और जो है ना अभी देखो सुबह होने वाली है, वैसे इतनी देर में सुबह होगी, एक मिनट घंटा बजा के देखते हैं क्या होगा। अभी ये लोग डर गए, अभी छोटा वाला भी भाग रहा है, ये क्या करेंगे अब देखना पड़ेगा। सारे के सारे डर गए। ये एक मिनट, इस घर के अंदर क्या है, कुछ भी नहीं है। वेट, ये जो है ना शायद ब्रूइंग स्टैंड है, बट मैं ब्रूइंग नहीं करूँगा यार, मुझे आती भी नहीं करनी। तो कैसे करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। वैसे अब मैं सोच रहा हूँ मुझे जो है ना यहाँ पर से तो कोई बेड नहीं मिला है, तो एक मिनट में यहाँ पर इस जगह पर वेट, इतने सारे, अबे ये इतने सारे क्या कर रहे हैं यहाँ पर विलेजर्स। वेट, ये जो ना मुझे शायद ऐसा लग रहा है मैंने जो बैल बजाई थी ना उसकी वजह से डर गए। मुझे रिस्पॉन पॉइंट सेट करना भाई, हट जाए एक सेकंड के लिए। ओके, मेरा जो पॉइंट सेट हो चुका है। और ये आके सो क्यों गया? छोटा वाला तो सामने से देख रहा है, मुझे पता नहीं यार ये छोटे वाले क्यों देखते हैं और बाकी विलेजर्स नहीं देखते हैं। वेट, ये लोग इतने सारे, ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा ही डर गए हैं। और मैंने जो है ना अभी इनके पास आयरन गोलम देखा ही नहीं, मतलब मैं सोच रहा था शायद आयरन गोलम होगा इनके पास, बट आयरन गोलम नहीं है। और जैसे ही मैंने ये वाली शीप को मारा, मेरी जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी बढ़ रही है। यानी कि अगर मैं शीप्स को मारता हूँ तो मेरी जो लेवल है वो बहुत जल्दी जल्दी इंक्रीज होगी। अब मुझे जो ना यहीं पर ही अपना घर बनाना है, बट मेरे पास जो ना अभी कुछ भी सामान नहीं है। तो सबसे पहले मुझे एक ग्रास ब्लॉक को हटाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ग्रास ब्लॉक हैं और मुझे जो है ना यहाँ की जगह स्ट्रेट करनी पड़ेगी, जिससे यार मुझे कोई परेशानी ना हो और जो है ना मैं और भी चीज़ यहाँ पर बना सकूँ, क्योंकि हम लोग सर्वाइवल खेल रहे हैं। अब survival series स्टार्ट करिए तो यहाँ पर जो है ना सबसे पहले मुझे अच्छी सी जगह बनानी पड़ेगी, बिल्कुल स्ट्रेट।
और जो भी चीज़ें मैं बनाऊंगा यहीं पर ही बनाऊंगा। अपना घर तो बना लेंगे, बाकी अगर हम लोगों ने गलत घर बनाया होगा तो हम लोग उसे रिपेयर भी करेंगे अच्छी तरह से, ठीक है। अब मुझे जो है ना ये वाला गड्ढा भरना पड़ेगा, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। वैसे यार ये जो फ्लावर्स हैं इनसे क्या कर सकते हैं हम लोग, मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है। वैसे मैं ये वाली जगह पूरी भर देता हूँ, नीचे वाले जो ना कुछ ब्लॉक्स छोड़ देता हूँ। मुझे नीचे की तरफ माइनिंग तो करनी नहीं है इस जगह पर, क्योंकि अब हम लोग इधर घर बना लेंगे तो हमें माइनिंग नहीं करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले यार ये सब इतने सारे ब्लॉक्स यहाँ पर कैसे आ गए ग्रास वाले, मुझे ये सब तोड़ने पड़ेंगे और जो है ना यही मुझे जो है ना इस गड्ढे के अंदर लगाने पड़ेंगे। तो जो है ना अभी देखो कितने सारे हो चुके हैं, मेरे पास 14 है। मैं 14 के अंदर कितना गड्ढा भर सकता हूँ इसे एक बार चेक करके देखता हूँ। ओके भाई मैंने यहाँ पर से ये भी कंप्लीट हो चुका है और ये फ्लावर हाथ में आ रहा था, एक मिनट इसे भी हटा दिया मैंने। ओके भाई मेरे पास अभी जो है ना कम से कम 4 बचे हैं, 4 के अंदर तो यार इसमें कुछ भी नहीं हो पाएगा। अभी मुझे जो है ना बहुत सारे जो है ना ये ग्रास ब्लॉक हटाने पड़ेंगे। मेरे पास वुडन पिकेक्स है, शायद यार मेरे पास वुडन पिकेक्स ना होती, मेरे पास स्टोन पिकेक्स होती, पर अभी जो है ना मुझे ये वाला गड्ढा कंप्लीट करना है। मेरे पास कितने सारे हो चुके हैं, कलेक्ट करके यार जल्दी से इन्हें हम लोग लगा देते हैं। वैसे इतने में हो जाएगा शायद, हाँ एक बार चेक करके देखते हैं, 15 में तो हो जाना चाहिए। तो एक बार एक यहाँ पर दो और यहाँ पर भी दो और इस जगह पर भी और इस जगह, ठीक है। अब मेरे पास कितने बचे हैं? ओके भाई बिल्कुल कंप्लीट हुआ है यार, मतलब मैंने सोचा था 15 में हो जाएगा और सच में ही हो गया कंप्लीट। अब मुझे जो है ना यहाँ से स्टोन पिकेक्स बनानी पड़ेगी, पर स्टोन पिकेक्स के लिए मुझे चाहिए स्टोन, और यहाँ पर मुझे कोबल स्टोन दिख रहा है। अगर मैं इनका कोबल स्टोन थोड़ा सा ले जाता हूँ तो ये मुझे कुछ कहेंगे नहीं ना, जहाँ तक मुझे लग रहा है। एक बार चेक करके देखते हैं। वैसे इन लोगों का कुछ भरोसा नहीं है, मैंने एक तोड़ तो दिया, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। वेट, ये जो है ना राइट साइड की तरफ एक विलेजर है, मुझे थोड़ा चुपके चुपके से निकलना है। भाई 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 सॉरी सॉरी सॉरी, नहीं बस ऐसे ही सही कर रहा था घर को। निकल लो भाई। अबे ये बताने गया है, ये बताने गया है ये। ओ भाई इसने विलेजर्स को, सारे के सारे विलेजर्स को बता दिया, भाग लो। अबे कभी ये जो है ना आयरन गोलम स्पॉन कर दे यहाँ पर। एक मिनट मुझे देखना पड़ेगा भाई, ये कुछ भी कर सकते हैं। एक बार देखते हैं। इसने जो है ना देखो देखो सामने जो विलेजर है वो मुझे अभी तक घूर रहा है। शायद इसने जो है ना अभी बताया है कुछ तो, मेरे सामने इनने कुछ ना कुछ तो बोला है उसे। भाई वो खतरनाक लग रहा था मुझे, कुछ ना कुछ तो अजीब सा ही लग रहा था वो। चलो अपनी तो पिकेक्स बन गई है। एक पिकेक्स के अंदर यार कुछ होने वाला नहीं है, पर जो भी होगा यार यहाँ से जो है ना जितने भी ब्लॉक हैं ये सब हटा देता हूँ मैं। तो ठीक है, अपने पास जो है ना अभी इस पिकेक्स से जो है ना कम से कम 60 से 70 ब्लॉक तो शायद मैं काट सकता हूँ। तो ठीक है यार, इतने सारे मैंने ब्लॉक तोड़ दिए। और वेट, मुझे जो है ना यहाँ पर से देखने को मिला है कोई सा स्टोन। अगर ये स्टोन सच में कोबल स्टोन हुआ तो मेरी तो लॉटरी लग जाएगी, बट अभी मुझे जो है ना देखना पड़ेगा सच में यार कोबल स्टोन होना चाहिए। ओके भाई साहब कोबल स्टोन निकला। अगर मैंने यार उनका ब्लॉक नहीं तोड़ा होता तो शायद मुझे कोबल स्टोन नहीं मिलते, बट जो है ना अभी कोबल स्टोन मुझे मिल चुका है। मुझे ये देखना पड़ेगा ये कोबल स्टोन बहुत सारा होना चाहिए, क्योंकि नीचे तक आगे तक बहुत सारा कोबल स्टोन आना चाहिए।
तो जो है ना सबसे पहले मुझे एक काम करना पड़ेगा। अगर मुझे जो है ना कोबल स्टोन यहाँ पर बहुत सारा मिल रहा है तो मैं एक काम करता हूँ ना, पूरा का पूरा जो घर है वो कोबल स्टोन से बना देता हूँ। अभी रात हो गई है, मुझे एक काम करना पड़ेगा, यहाँ पर डर्ट लगाना पड़ेगा और डर्ट लगा कर मुझे जो है ना नीचे तक माइनिंग करनी पड़ेगी। टॉर्च अपने पास थी यार, इस टॉर्च ने बहुत ज़्यादा साथ दिया है मुझे। तो मैं सोच रहा था यार ऐसी टॉर्च रख लेते हैं, पर इसने बहुत ज़्यादा साथ दिया। और ये कौन सा स्टोन है? वेट, ये जो है ना मुझे कुछ अजीब सा स्टोन लग रहा है और मेरे पास जो है ना ये स्टोन कलेक्ट भी नहीं हुआ। और ये तो वूल है, पर मैंने तो शीप को मारा था जब मुझे ये वूल मिला था। पर एक मिनट, अबे भाई मैं केव के अंदर आ गया। रुको रुको, मुझे ऊपर जाना पड़ेगा, मेरे पास यहाँ पर बहुत सारे मॉब हो सकते हैं, मेरे को एक ही बारी में ले जाएंगे। अब रुको भाई एक मिनट, ठीक है ये पूरा का पूरा स्टोन मेरे पास है, पर नीचे तक मुझे माइनिंग नहीं करनी है। मुझे राइट साइड, लेफ्ट साइड और सामने और पीछे की तरफ में माइनिंग करनी पड़ेगी। और ये जो स्टोन है ये शायद कोबल स्टोन है, पर इसका जो कलर है वो अजीब ही है यार। मतलब मैं सोच रहा था ये कोबल स्टोन हो सकता था, पर ठीक है ये कोबल स्टोन ही निकला। अब मैंने जो ना इतने सारी माइनिंग करके 31 तो कर लिया है। मैं इस जगह को पूरा भर देता हूँ क्योंकि मुझे नीचे तक माइनिंग नहीं करनी है। अगर मैं करता हूँ तो मुझे पता तो चल जाएगा भाई नीचे तक माइनिंग नहीं करनी है। हमें जो ना एक बेड बनाना पड़ेगा। हम लोगों ने अच्छा हुआ 3 वूल कलेक्ट कर लिए थे। ठीक है अभी वाला बेड बनाता हूँ। वैसे बेड बनाना मुझे आ गया है, मुझे 3 वूल ऊपर रखने पड़ेंगे और साथ ही साथ प्लैंक्स रखने पड़ेंगे। जल्दी से सो जाता हूँ और जल्दी से यार हम लोग जो है ना दिन करते हैं। और इसके बाद जो है ना हमें अच्छी खासी माइनिंग करनी है, क्योंकि अभी जो है ना मेरे पास ग्रास ब्लॉक की जो है ना बहुत ज़्यादा लेयर आगे तक है, मुझे इसे कंप्लीट करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं इसे कंप्लीट करता हूँ और जो है ना जितने भी ग्रास ब्लॉक हो जाते हैं, तो अब जो है ना मेरे पास इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अगर मैं दूसरी नई चीज़ बनाता हूँ तो ये सब ग्रास ब्लॉक मैं अब बाद में हटा दूंगा, पर अभी जो है ना मुझे घर बनाना है। तो मैं जो है ना अब शुरुआत करता हूँ कैसे बनाना है। तो ठीक है, अभी जो है ना शुरू शुरू में मेरे पास कोबल स्टोन की पूरी की पूरी माइन है। तो मैं एक काम करता हूँ, सामने क्राफ्टिंग टेबल है, थोड़ी सी जो है ना पिकेक्स और बना लेते हैं, क्योंकि स्टोन की हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, पर पिकेक्स की भी ज़रूरत पड़ेगी। मैंने एक पिकेक्स बना लिया है, वैसे मेरे को एक पिकेक्स की ज़रूरत सही है क्योंकि मेरे पास और भी पिकेक्स हैंगी, पर मैं सोच रहा हूँ क्यों ना यार हम लोग 2 से 3 और बना लेते हैं, क्योंकि हमें जो है ना अभी माइनिंग सबसे ज़्यादा करनी पड़ेगी और इससे ज़्यादा हमें ज़रूरत पड़ेगी स्टोन पिकेक्स की। वैसे यहाँ पर और वेट, ये कहाँ से आ गया भाई? तेरा बैट नहीं है ये। ओ, अभी ये बताने जा रहा है विलेजर को। ओ भाई रुक जा यार, एक मिनट, यहीं यहीं रुक गया। वैसे अगर मैं इस विलेजर को ना मारूं तो ये विलेजर जो है ना मेरा एक काम कर सकता है। जब भी मैं घर बनाऊंगा तो शायद मैं अपना फार्म बनाऊंगा तो ये मेरी मदद कर सकता है। चल तू अभी जा यार आगे की तरफ में। वैसे मुझे यहाँ पर वूल मिल गया है, मैं सबसे पहले इस शीप को मारूंगा, वूल चाहिए मुझे। मेरे पास जो है ना बहुत सारा वूल इकट्ठा हो चुका है, पर ये अभी तक खड़ा हुआ है यार, इसे एक और मारना पड़ेगा। ये अपने विलेज के अंदर क्यों नहीं जा रहा यार? इसे बेड दिख गया, वैसे इतनी दूर इसे बेड कैसे दिख गया? इसे अभी यहीं रखते हैं, ये अपने आप जाना चाहे तो जा सकता है। मेरे पास जो है ना अभी 25 कोबल स्टोन है, पर मैं जो है ना यहाँ पर से मुझे बनानी पड़ेंगी कम से कम 3 वॉल, वो भी जो है ना कोबल स्टोन की। पर देखते हैं हम लोग कितनी बड़े जो है ना वॉल बना सकते हैं। वैसे मुझे जो है ना घर इतना बड़ा नहीं बनाना है। मैंने अभी जो है ना 4 ब्लॉक लगा दिए हैं वो भी कोबल स्टोन के, पर इतना छोटा घर नहीं यार, 6 और 7 8 9 10 ब्लॉक मैंने तो लगा दिए हैं, 10 ब्लॉक मैंने इधर की साइड लगाए हैं और जो है ना राइट साइड की तरफ भी हम लोग 10 ब्लॉक लगाएंगे। और बाकी यहाँ पर हम लोग अपना देख सकते हैं कितना बड़ा हम लोग हाउस रखना चाहते हैं। तो ठीक है भाई, यहाँ पर मैं जो है ना थोड़ा सा बड़ा रखूंगा, बस इतना लास्ट है, क्योंकि जो है ना अब यहाँ पर ग्रास ब्लॉक आने लग गए हैं। मैं जो है ना यहाँ पर नहीं लगाऊंगा और तो और ना ही ग्रास ब्लॉक को तोड़ना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पर अभी जो है ना कोबल स्टोन की माइन है पूरी। और ये छोटी काऊ कहाँ से आ गई यहाँ पर? वैसे मैं काऊ फार्म भी बनाऊंगा क्योंकि उसकी भी ज़रूरत मुझे पड़ेगी। पहले अभी इसे यहाँ से हटा देते हैं। और जो है ना अभी देख सकते हो मेरे पास जो है ना अभी कोबल स्टोन बिल्कुल भी नहीं पड़ा है। अब मुझे यहाँ से माइनिंग करनी पड़ेगी। वैसे मेरे पास जो है ना अभी कोबल स्टोन बिल्कुल भी नहीं है। मैं सोच रहा हूँ यहाँ से माइनिंग करते हैं और माइनिंग करते के साथ साथ जो है ना हम लोग एक तरह से अंडरग्राउंड बेस भी बना देंगे। और जो है ना फिर उसके ऊपर भी अगली वीडियो आएगी जिसके अंदर यार हम लोग जो है ना बढ़िया सा, बिल्कुल बढ़िया सा कोबल स्टोन का एक तरह से बना सकते हैं अंडरग्राउंड बेस। तो ठीक है भाई, इसे हम लोग बाद में देखेंगे। पर अभी जो है ना मेरे पास कुछ भी नहीं पड़ा है। स्टोन पिकेक्स मेरे पास अभी एक दो हैंगी। वैसे मैं जो है ना और भी बनाऊंगा स्टोन पिकेक्स, क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा माइनिंग करनी है। वैसे इतनी सारी माइनिंग करने के बाद यार मेरा जो बेस बनेगा वो काफ़ी बढ़िया बनेगा, क्योंकि मैं तो स्टोन चाहिए मुझे कैसे भी करके, और साथ ही साथ जो है ना मैं एक तरह से डिज़ाइन भी दे रहा हूँ इसे, और जो भी होगा देखा जाएगा। मैं जो है ना सबसे पहले एक काम करता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा अंधेरा हो गया है, यहाँ पर टॉर्च लगा देता हूँ, क्योंकि टॉर्च जो है ना ये सही रहेगा कि अपने पास जो है ना कितने ब्लॉक यहाँ पर हो चुके हैं। मेरे पास 36 हो चुके हैं, कलेक्ट करके देखते हैं। ओके भाई कितने सारे हो जाएंगे। वैसे वहाँ पर 64 तो हो चुके होंगे जब भी यहाँ पर कलेक्ट होने स्टार्ट हो रहे हैं। एक बार चेक करके देखते हैं। यहाँ पर एक और है लास्ट, इसे मैंने दे-, ले लिया है। अब देखते हैं 64 हो चुके हैं, और दूसरी वाली चीज़ में भी देखें तो भाई 15 हो चुके हैं। वैसे मेरे पास इतने काफ़ी रहेंगे, पर मैं सोच रहा हूँ अगर थोड़े से और कलेक्ट कर लें, क्योंकि हमें जो है ना बड़ी वॉल बनानी है। तो रात भी हो चुकी है और जो है ना अभी यहीं पर ये सब चीज़ छोड़ते हैं। अभी हम लोग जो है ना ऊपर चलते हैं और जो है ना जल्दी से जाके जो है ना एक बार सो जाते हैं। हमें जो है ना दिन करना है और मॉब आने स्टार्ट हो गए तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है मुझे। सबसे पहले ऊपर चलते हैं। यार मैं ऊपर क्यों नहीं जा पा रहा हूँ? वेट, यहाँ पर एक कोबल स्टोन है। ओके अब जा सकता हूँ मैं तो ठीक है भाई। यहाँ पर दो और पड़े हुए थे यार, मतलब मैंने ये कब लूट लिया भाई, मैंने तो इसे माइन भी नहीं करा था। पर जल्दी से जाके सोते हैं यार। ठीक है भाई, अब हो चुका है, लीव बेड नहीं करूंगा मैं। सबसे पहले अब जल्दी से उठते हैं और जो है ना माइनिंग बाद में करेंगे। सबसे पहले मैं एक काम कर लेता हूँ, जितने भी मेरे पास कोबल स्टोन है ना सबसे पहले इन सबको जो है ना लगा देते हैं हम लोग, और जो है ना अभी माइनिंग करने के लिए बाद में जाएंगे। पर सबसे पहले जो है ना मुझे एक काम करना है, यहाँ पर जो है ना जितने भी कोबल स्टोन है वो लगा देना है। तो ये जो है ना ज़्यादा ही बड़ा है, यहाँ पर मैंने 10 ब्लॉक लगाए थे। वैसे इसे हम लोग बाद में कंप्लीट करेंगे, पहले ये जो है ना बड़ी बड़ी यहाँ पर से दीवारें लगा देता हूँ। ओके, यहाँ पर जो है ना मेरे को कितनी दीवारें रखनी पड़ेंगी, कितना बड़ा बनाना पड़ेगा इस हाउस को मुझे पता भी नहीं है, वैसे मैं खुद ही चेक कर लूँगा। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे ब्लॉक लग रहे हैं यार, मैंने यहाँ पर गिने भी नहीं, मैंने इस साइड में कितने ब्लॉक लगाए थे, पर ठीक है कोई नहीं। मेरे पास कोबल स्टोन की पूरी की पूरी माइन है। वैसे यार मुझे ये वाली माइन कहाँ से मिल गई मुझे खुद भी पता नहीं है। मैं तो बस ऐसे ही यार ये ग्रास ब्लॉक हटा रहा था और मुझे कोबल स्टोन पूरे मिल गए। सामने की तरफ एक और ब्लॉक मुझे लगाना चाहिए क्योंकि जो है ना ये बराबर हो चुका है अब। अब ठीक है, मुझे ऊपर जाना है, ऊपर जाने के लिए मुझे डर्ट लगाना पड़ेगा। वैसे डर्ट जो है ना जल्दी टूट भी नहीं रहा कोबल स्टोन से।
अब मेरे पास जो है ना बिल्कुल भी ब्लॉक नहीं बचे हैं, वो भी कोबल स्टोन के। तो अब मुझे एक काम करना पड़ेगा, दोबारा से माइनिंग करनी पड़ेगी। पर अब मैं उतरूँ यहाँ से कैसे यार, मेरे पास अभी डर्ट पड़ा है, एक डर्ट लगा के हम लोग उतर सकते हैं। ओके मुझे डैमेज नहीं हुआ, अगर मैं एक डर्ट नहीं लगाता तो भाई बड़ी गंदी पड़ती। चलो ठीक है, अब मुझे जो है ना यहाँ से नीचे जाना पड़ेगा और नीचे जाके माइनिंग करनी पड़ेगी। ओके यहाँ पर जो है ना मैंने बहुत सारे तो ब्लॉक तोड़ दिए हैं और मेरे पास जो है ना अभी देखो कितने ब्लॉक हो चुके हैं। और जो है ना यहाँ पर से मुझे कोल भी दिखना स्टार्ट हो गया है। वैसे मैं इस कोल को कलेक्ट करूँगा तो मेरी जो लेवल है वो इंक्रीज़ होगी नहीं होगी मुझे बताना कमेंट करके। तो अभी जो है ना मैंने इतने सारे कोबल स्टोन तो हो चुके हैं। अब मैं एक काम कर लेता हूँ, यहाँ से जो है ना जितने भी कोबल स्टोन मैंने लिए हैं इन सबको जो है ना कलेक्ट कर लेता हूँ। देखता हूँ कितने सारे हो चुके हैं। मेरे पास 64 तो हो जाने चाहिए। ओके दूसरी वाली इन्वेंट्री के अंदर भी मेरे पास 623 तो हो चुके हैं। मैं एक काम करता हूँ यार, यहाँ पर कोबल स्टोन लगा देता हूँ और यहाँ से जो है ना सारा का सारा कोल निकाल लेता हूँ। देखते हैं यार ये शायद 3 ब्लॉक नहीं हो सकते हैं, क्या पता भाई यहाँ पर पूरा का पूरा मुझे शायद कोल की माइन देखने को मिल जाए। ओके भाई एक कोल तो मुझे मिल गया, पर यहाँ से मेरी लेवल तो नहीं बढ़ी, पर यहाँ पर एक और कोल है। ओके मेरी लेवल बढ़नी स्टार्ट हो गई, पर कम कम हो रही है, पर कोई टेंशन नहीं है वैसे। ओके भाई ये रहा, ये रहा, एक, एक कोल यहाँ पर भी है, शायद इसके बाद भी हो सकता है। ओके वो रहा, वो रहा, वो रहा, सामने दो कोल हो रहे हैं, तो शायद ये लास्ट वो भी हो सकते हैं यार। ये वाले पहले ये वाले ब्लॉक हटाता हूँ। मेरे को एक कोल मिल गया और यहाँ पर ही कोल है, सबसे पहले इसे भी निकाल लेता हूँ। इसके आगे मुझे एक और दो दो कोल देखने को मिल रहा है, बस ये लास्ट हो सकता है। हाँ बस वेट, वो रहा, वो रहा सामने एक और है यार, कितना सारा कोल मिल गया मुझे। और यहाँ से जो है ना सबसे पहले कोबल स्टोन हटा देता हूँ, क्या पता मेरे पास और भी कोल मुझे मिल सकता है। वैसे ये माइनिंग वाली जगह मैंने काफ़ी बढ़िया बना दिया है, यहाँ पर मुझे कोल भी मिल रहा है, क्या पता यहाँ पर मुझे और भी देखने को मिले। तो शायद और गोल्डन और या फिर कह सकते हो भाई डायमंड और, और भी बहुत सारे और हैं, तो ठीक है वो भी मिल सकते हैं। पहले जो है ना मैंने ये वाली जगह सब कुछ सही कर दिया है। अब मुझे एक काम करना चाहिए, ऊपर जाना चाहिए। मेरे पास बहुत सारे कोबल स्टोन हो चुके हैं, इतने कोबल स्टोन मेरे लिए काफ़ी रहेंगे। और यहाँ से भी दो मिल गए। हम एक काम करता हूँ, ऊपर चलते हैं हम लोग। ऊपर तो यार यहाँ पर हम लोग आसानी से जा सकते हैं। मेरे पास डर्ट अभी बहुत सारे पड़े हुए हैं और ये डर्ट मेरे लिए जो है ना अभी बहुत कम रहेंगे, मुझे और भी चाहिए होंगे डर्ट। तो यहाँ पर जो है ना अगर जैसे मैं नीचे जाता हूँ ना तो मैं और निकाल लूँगा। पर वेट, अब मेरे पास कुछ भी डर्ट नहीं है ऊपर जाने के लिए और यहाँ से मेरे पास कुछ भी नहीं है। अगर मैं कोबल स्टोन लगाता हूँ तो मेरे लिए सही नहीं रहेगा। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से जो है ना थोड़े से डर्ट निकाल लेता हूँ। तो ये वाले जो ग्रास ब्लॉक थे इसके अंदर से मुझे कुछ डर्ट भी मिल गए। और ये कहाँ से आ गया भाई, मैंने इसे एक मारा, ये नीचे जाके गिर गया। अब इसके बस की नहीं भाई ये ऊपर आ जाए। वैसे यहाँ पर मुझे एक चिकन भी दिख रहा है, मैं इसे भी नीचे गिरा सकता हूँ, एक बार कोशिश करके देखते हैं। ये देख रहा है, आराम से देख रहे भाई, तुझे एक बारी बस एक बार नीचे गिर जा। अबे ये तो पूरा किल हो गया, मैं तो सोचा था ही नीचे गिर जाएगा, पर भाई ये तो एक ही बारे में चला गया यार। शायद मतलब कोबल स्टोन की जो पिकेक्स है मेरी स्टोन की पिकेक्स, तो शायद इससे जो है ना एक ही बारी में चला गया। भाई यहाँ पर डर्ट किसने लगा रहा, कौन लगा रहा डर्ट? डर्ट नहीं चाहिए हमें, यहाँ पर चाहिए कोबल स्टोन। वैसे कोबल स्टोन से मैंने जो है ना सोचा भी नहीं था कि मैं घर बनाऊंगा, अगर मुझे माइन नहीं मिलती कोबल स्टोन की तो मैं जो है ना नहीं बना पाता। तो ये जो है ना ये लास्ट वाली वॉल हो सकती है हमारे लिए, क्योंकि अब जो है ना बस इतना बड़ा घर तो हमारे लिए काफ़ी रहेगा। और भाई सर्वाइवल के अंदर घर बनाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। आप लोगों ने कभी घर बनाया नहीं बनाया सर्वाइवल के अंदर, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। वैसे इतना भी मुश्किल नहीं यार, मैंने बस एक बार ही ऐसे करा और जो है ना मुझे सर्वाइवल के अंदर घर बनाना बढ़िया आ गया। तो ठीक है, अब मेरे पास ये सब चीज़ हो चुकी है। मुझे जो है ना यहाँ से इसे कवर करना पड़ेगा पूरा, और जो है ना फिर हमें लगाना पड़ेगा कुछ अलग से भी वुड लगाएंगे, बट इसे जो है ना सबसे पहले कवर कर लेते हैं हम लोग। तो मेरे पास जो है ना अभी कोबल स्टोन ख़त्म होने स्टार्ट हो गए हैं, कम से कम बाईस पड़े हैं। वैसे बाईस के अंदर हम लोग कितना बना सकते हैं, ये शायद कवर तो हो ही जाएगा। वेट, अब गिर गया यार मैं। वैसे मेरे को जो है ना यहाँ पर से थोड़े से कोबल स्टोन और ले लेने चाहिए। ये बेचारा अभी भी नीचे घूम रहा है और जो है ना रात भी होने वाली है। एक काम करता हूँ, थोड़े से कोबल स्टोन कलेक्ट कर लेता हूँ और जो है ना जल्दी से जाके सो जाएंगे और दिन भी हो जाएगा। वैसे इतने सारे कोबल स्टोन तो काफ़ी रहेंगे, मेरे पास जो है ना थर्टी एट हो चुके हैं। अब मैं जल्दी से ऊपर जाके जो है ना सो जाता हूँ क्योंकि रात हो रही है। और जो है ना यहाँ से जल्दी से चलते हैं। सामने बैठे कोई मोब ना आ जाए यार, जल्दी से। मैं इतनी दूर क्या है यार, मतलब इतना पास तो था। चलो ठीक है, अब मैं जल्दी से सो जाता हूँ और जो है ना जितने भी डर्ट हैं या फिर कह सकते हो कोबल स्टोन है, जल्दी से यार इन सबको लगा देते हैं हम लोग। ये यहाँ पर लग गया था मुझसे शुरू शुरू में गलती से, ठीक है, इसे मैंने ले लिया। अब मैं एक काम करता हूँ, मैं जो ना एक स्टोन पिकेक्स बना लेता हूँ, इसकी मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि मेरे पास कोई स्टोन पिकेक्स बची नहीं है। और बेचारी इस वाली स्टोन पिकेक्स की तो भाई पावर ही ख़त्म हो चुकी है, ये तो कुछ भी नहीं कर पाएगी। अब मेरे को जो ना सबसे पहले ऊपर की तरफ स्टोन लगाने पड़ेंगे, तो हम लोग जो ना कम से कम एक ही बना लेते हैं। अभी एक की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि अभी मुझे ज़्यादा माइनिंग नहीं करनी है, क्योंकि मेरे पास जो ना अभी थर्टी फाइव हो चुके हैं ऑलरेडी कोबल स्टोन। यहाँ मुझे एक शीप दिखी है, सबसे पहले इससे वूल ले लेते हैं। वैसे ये सही टाइम पर दिखी है मुझे, मुझे एक बैट की और ज़रूरत थी। और मेरे पास जो है ना अभी दो वूल तो हो चुके हैं और जो है ना मुझे एक वूल की और ज़रूरत पड़ेगी, पर अभी मुझे जो है ना ऊपर जाना है और ये डर्ट मुझे तोड़ने पर मुझे दोबारा से मिल जाएंगे, तो मैं यही डर्ट निकाल लेता हूँ और जल्दी से हम लोग ऊपर चलते हैं। वैसे अब मुझे जो है ना बिल्कुल भी नहीं गिरना है और ये लास्ट होगा, हम लोग ऊपर की तरफ आ रहे हैं। वैसे मैं जो ना ऊपर की तरफ में और थोड़ा बहुत डिज़ाइन दूंगा इसके अंदर, तो अभी जो भी बना लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ से जो है ना अपने पास बहुत सारी चीज़ें हैं, पर वेट ये कोबल स्टोन मुझसे लग गया, पर मैं इसे अभी नहीं हटा रहा क्योंकि अपने पास जो ना बहुत सारे कोबल स्टोन है, तो इसकी जो है ना अभी मुझे ज़रूरत नहीं है। एक कोबल है, वेट यार मैं दोबारा से गिर गया। तो एक बार सोच रहा हूँ थोड़ा सा कोबल स्टोन और निकाल लेता हूँ। वैसे मैं बार बार गिरता हूँ तो मैं कोबल स्टोन क्यों निकालता हूँ ये मुझे खुद को नहीं समझ में आता। तो ठीक है, यहाँ पर मुझे जो है ना ज़रूरत पड़ सकती है, अंदर भी मुझे कुछ ना कुछ तो लगाना पड़ेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो दो तीन दीवारें यहाँ पर मुझे दिख रही है ना, इनमें से थोड़ा सा कोबल स्टोन निकाल लेता हूँ और जो है ना इसे लेके चलेंगे हम लोग। और जो है ना फिर मुझे एक काम भी करना है, मुझे थोड़े से स्लैब भी चाहिए होंगे, तो इसके लिए भी मुझे कोबल स्टोन की ज़रूरत पड़ेगी।
और अगर हम लोग जो है ना चेस्ट भी बनाते हैं, ये बेचारा अभी तक यही है, तो अगर मैं चेस्ट बनाऊंगा तो चेस्ट के अंदर मैं थोड़ा बहुत कोबल स्टोन डाल दूंगा। तो जल्दी से अब रात हो चुकी है, सबसे पहले हम लोग जो है ना सो जाते हैं। तो जो है ना मुझे एक काम करना पड़ेगा, अब जल्दी से हम लोग के पास जो है ना बहुत सारा कोबल स्टोन हो चुका है, कोबल स्टोन हो चुका है, बट अभी मुझे कोबल स्टोन वहाँ पर लगाना भी पड़ेगा। ठीक है, अब मैं यहाँ से जो है ना सबसे पहले ऊपर चलता हूँ, कोबल स्टोन मेरे को लगाना पड़ेगा, बट यहाँ पर तो फिर से कोई रास्ता नहीं। मुझे शीप दिख गई, मुझे जल्दी से इसे मारना पड़ेगा, पर मैं सोच रहा हूँ ये वाला चीज़ कंप्लीट कर लेते हैं। इसके बाद हम लोग जो है ना हमारे सामने जो भी शीप है हम लोग उसे आसानी से मार लेंगे। पर जो है ना सबसे पहले ऊपर चलता हूँ यार, इसे कंप्लीट कर लेता हूँ मैं, क्योंकि इसकी जो है ना सबसे ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम देखने को मिली, बार बार मैं नीचे गिरे जा रहा हूँ। तो ये वाला कोबल स्टोन सबसे पहले मैं हटा देता हूँ यार, इसकी भी मुझे ज़रूरत पड़ सकती है, पर इसे कंप्लीट कर लेता हूँ सबसे पहले। ओके, ये दो यहाँ पर लगाने हैं और यहाँ भी लगा देता हूँ। और अपने पास कोबल स्टोन तो यार बहुत ज़्यादा है, ये यहाँ पर लगाकर कंप्लीट। अब मैं ये वाला कोबल स्टोन हटा दूंगा क्योंकि अब ये मुझे बुरा लग रहा है, वैसे ये बेकार में लग गया था यार। ठीक है, मुझे मिल गया। अब मुझे एक काम करना है, मुझे ये सब चीज़ तोड़नी पड़ेगी और बारिश भी होना स्टार्ट हो गई है। तो ये सब तोड़ के जो है ना हम लोग जल्दी से चलते हैं और जो है ना अंदर की तरफ से कुछ टॉर्च वॉर्च लगा देते हैं। ये सबसे पहले ये वाला भी तोड़ देता हूँ मैं। वैसे मैं सोचा था यार मेरे पास तो टॉर्च है ही नहीं, क्योंकि अगर मैं कहूँ तो हम लोग विलेज में से जाके यार थोड़ी बहुत टॉर्च ला सकते हैं। वैसे हम टॉर्च तो मैं बहुत आसानी से बना दूंगा, मेरे पास कोई टेंशन नहीं है, मेरे पास सारा का सारा सामान है। पर यार इन विलेजर्स के पास से टॉर्च लाने का मज़ा ही अलग है। इसके बाद ये लोग जो देखते हैं ना ये क्या सामान हमारा चुरा रहा है, तो यार अलग ही फील आती है। सबसे पहले यार मैंने जो ना यहाँ से चार टॉर्च निकाल लेता हूँ, और ये जो ऊपर का है ना ये भी मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है ये वाला ब्लॉक। और जो ना यहाँ पर कुछ ओक भी है। वैसे ये लोग जो ना जाके डर गए कि मैं इनका सामान चुरा रहा हूँ, तो ठीक है मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं यहाँ से जो ना सबसे पहले ओक ले लेता हूँ ये वाली, और ये कंप्लीट। मेरे पास बहुत सारा सामान आ चुका है। अब मैं एक काम करता हूँ, अपनी जो वॉल है ना उसके अंदर जाके अपने घर के अंदर लगा देते हैं ये जो हमने जो जितनी भी सारी की सारी चीज़ें ली हैं। और जो इन्होंने एडिट कर रखा है ना बिल्कुल बढ़िया सी ये जो चीज़ बना रखी थी इन्होंने, टॉर्च का एक तरह से टावर सा, ये भी हम लोग बनाएंगे। मुझे बहुत बढ़िया लगा यार। वैसे एडिटिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करते हैं ये लोग विलेजर्स, और जो जो हमें पता भी नहीं ना वो वो चीज़ ये लोग बना लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास तीन टॉर्च के अंदर मेरा काम हो गया। और यहाँ पर जो है ना मैं अभी प्लैंक्स की एक दीवार बनाऊंगा, तो प्लैंक्स के लिए मुझे सबसे पहले यहाँ से प्लैंक्स चाहिए होंगे, बट मेरे पास तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और प्लैंक्स की बात करूँ तो भाई यहाँ पर तो कोई, एक मिनट, ये बाहर आ गया ना, वेट, ये बाहर आ गया, एक मिनट चेक करके आता हूँ मैं। ओके भाई ये बाहर आ गया। ये कैसे बाहर आया यार, मतलब बंदा कोई ब्लॉक लगाएगा जब जाके बाहर आ सकता है, बिना ब्लॉक के तो बाहर आ ही नहीं सकते।
तो यहाँ पर एक वूल मिला था यार, सबसे पहले वूल कलेक्ट करता हूँ। वैसे मेरे अभी भी समझ में नहीं आ रहा ये कैसे बाहर आ गया। और सामने मुझे एक पेड़ दिखा है, मैं यहाँ से प्लैंक्स बना सकता हूँ। वैसे मुझे जो है ना ये एक ही पेड़ की ज़रूरत नहीं है, मुझे बहुत सारे पेड़ चाहिए होंगे जब जाके मैं प्लैंक्स बना पाऊँगा, क्योंकि जो है ना मेरे को प्लैंक्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। और जो है ना आगे की तरफ से हम लोग जो है ना एक तरह से वुड वाला हाउस बनाएंगे, और जो भी हमारी जो द-, मतलब एक तरह से जो हमारी तीन वॉल हो गई उसके अंदर जो है ना पूरा का पूरा एक तरह से कोबल स्टोन लगा हुआ है। बट यार मुझे जो है ना अभी बहुत सारी वुड की ज़रूरत पड़ेगी, पर यहाँ पर तो कोई ट्री नहीं है यार। मैं ये सोच रहा हूँ कि जितने भी विलेजर्स हैं ना यार, विलेजर्स ना जितना भी मतलब एक तरह से जो इनका विलेज है ना पूरा, ये पूरा जो है ना एक तरह से कोबल स्टोन से बना हुआ है और साथ ही साथ वुड से बना हुआ है। तो मुझे ऐसा लग रहा है इन्होंने जो है ना सारी की सारी वुड ख़त्म कर दी होगी। वैसे मेरे पास इतने सारे तो प्लैंक्स आ चुके हैं, बट मुझे जो है ना इतने प्लैंक्स की ज़रूरत नहीं है, मुझे इससे भी ज़्यादा चाहिए। तो मुझे काम करना चाहिए, बिल्कुल सीधा चलना चाहिए, सीधे चल। एक मिनट, यहाँ पर एक केव है, मुझे केव के अंदर नहीं जाना यार, अभी मेरे पास कुछ भी नहीं है सामान। वैसे सामान तो मेरे पास बहुत ज़्यादा है, ये सामान मुझे कहीं भी जो है ना नहीं छोड़ना है। एक काम करता हूँ, सामने की तरफ चलते हैं। मुझे यहाँ पर जो है ना कुछ ट्रीज़ देखने को मिल रहा है, और जो है ना मैं अपना रास्ता ना भूल जाऊँ, मुझे जो है ना एक काम करना पड़ेगा। और ये भी एक केव जा रही है यार, तो इसे हम लोग बाद में देखेंगे। एक काम करता हूँ, यहाँ कोबल स्टोन लगा देता हूँ, जिससे मुझे पता रहेगा कि मुझे जो है ना सीधा जाना है। ठीक है, अब मैं एक काम करूँगा, मुझे बिल्कुल सीधा जाना है, मुझे ये पता रहेगा। और यहाँ पर जो भी ट्री है ना सारे का सारे इनमें से वुड निकाल लेता हूँ। मैं कम से कम इतने प्लैंक्स बनाना चाहता हूँ कि मैं जो है ना मतलब एक तरह से अपना घर भी बना लूँ, और इसके बाद जो जो मुझे ज़रूरत पड़ेगी ना प्लैंक्स की वो भी मैं आसानी से बना सकूँ। तो यहाँ पर मुझे बहुत सारी शीप मिल रही हैं। एक काम करता हूँ, यहाँ से थोड़ा सा वूल भी इकट्ठा कर लेता हूँ। सामने एक और शीप है, मुझे वो भी शीप चाहिए, पर इसे जो है वेट, वहाँ पर दो दो शीप है यार, जल्दी से भाग के जल्दी से ले लेता हूँ। वैसे मैं एक ही सोच रहा था, यहाँ पर ऐसा लग रहा है ये एकदम जो है ना स्पॉन हुई थी, पर वेट, मेरी यहाँ से स्टोन पिकैक्स गायब हो गई और एक शीप तो भाग गई। ये रही, ये रही, ये रही, मुझे पता नहीं चला, वैसे ये भाग गई थी। चलो ठीक है, मैं इसे नहीं मारूंगा क्योंकि सामने इससे भी बढ़िया चीज़ मिल गई मुझे, एक और शीप मिल गई, यानी कि वूल ही वूल। तो बहुत सारा वूल हो चुका है। ये कहाँ भाग रही है यार, रुक जाओ, ये गई। और मेरे पास जो है ना अभी देखो, जैसे मैंने स्टोन पिकेक्स से मारा ना, जैसी मतलब एक तरह से मैं कह सकता हूँ, जैसे ही मैंने शीप को मारा वैसे ही जो है ना मेरी पावर जो है ना मतलब पिकेक्स की वो ज़ीरो हो गई। देखो मतलब आधी थी तो थोड़ी बहुत कम हो गई। तो जैसे मैं वुड तोड़ रहा हूँ तो वुड के अंदर जो है ना मेरी पिकेक्स अच्छी खासी चल रही है, पर ये भी चली गई। अब मेरे पास कोई भी पिकेक्स नहीं बची है। एक काम करता हूँ, मैं थोड़े से जो है ना एक क्राफ्टिंग टेबल बना लेता हूँ। इसके अंदर मैं अपनी जो है ना, मेरे पास कोबल स्टोन तो है, तो मैं जो है ना एक काम करता हूँ, यहाँ से बना लेता हूँ एक पिकेक्स, वो भी कोबल स्टोन की। तो इसे यहाँ रखते हैं। एक काम करता हूँ, ज़्यादा बना लेता हूँ, चार बना लेते हैं, एक और बना लेता हूँ। ठीक है, अपने पास तीन हो चुकी है और एक लास्ट, चार बना लिए मैंने, क्योंकि अब जो है ना मुझे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपना सारा का सारा सामान उठाता हूँ और यहाँ से जो है ना पेड़ वेड़ लेके जल्दी से निकल लेते हैं। ठीक है, मेरे पास जो है ना अभी बहुत सारा कोबल स्टोन हैगा और वुड मेरे पास बहुत कम है, देख सकते हो कितनी वुड है।
मेरे पास प्लैंक्स तो कम से कम 49 से ऊपर हो चुके हैं, 64 से भी ऊपर हो चुके हैं, और 64 तो मेरे पास कंप्लीट था, बट 9 अभी भी है। तो मैं एक काम करता हूँ, ये 3-4 पेड़ और काट लेते हैं और इसके बाद चलते हैं अपने प्लैंक्स लेकर और अपना हाउस बनाते हैं। पर यहाँ पर देखो रात होने स्टार्ट हो गई है। यहाँ पर एक मुझे शीप और मिली है, सबसे पहले इसे मारते हैं और एक जो है ना बेड बना लेते हैं। सामने एक और शीप है। वैसे यार मुझे इतनी सारी शीप यहाँ कैसे मिल रही हैं, तो शायद ये जो ना जंगल है तो यहाँ पर मुझे शीप मिल रही है। वैसे मेरी जगह पर जो ना इतनी शीप नहीं थी। तो यहाँ पर एक काम करता हूँ, सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल निकालते हैं और एक बेड बना लेते हैं जिसकी हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, और यहीं पर ही सो जाएंगे। तो हम लोग जो है ना यहाँ से कम से कम 3 बेड बना सकते हैं, पर कोई नहीं। देखो यार मुझे बेड बनाना भी आ गया, वैसे मुझे इतना अच्छा आता नहीं था बेड बनाना, मैं भी बहुत दूर हूँ बेड से, तो जल्दी से हम लोग सो जाते हैं। वैसे मैंने बेड बनाना जो है ना पहली बार सीखा है, मैं सोच रहा था शायद ऐसे ही बना के देख लेते हैं, शायद बन जाएगा। ओके बन गया। सुबह हो चुकी है, बेड उठाते हैं और क्राफ्टिंग टेबल उठाते हैं, सब कुछ उठा के जल्दी से हम लोग निकल लेते हैं। मैं सोच रहा हूँ थोड़े बहुत पेड़ और तोड़ लेते हैं क्योंकि हमें जो है ना सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है प्लैंक्स की। तो ठीक है, यहाँ पर जो है ना अपने हमें सीधा ही जाना है और ऊपर वाला एक पेड़ लास्ट बचा है, इसे भी मैं काट लेता हूँ और इसके बाद हम लोग चलेंगे। तो ठीक है, ये भी हो चुका है और अब चलते हैं यार, बहुत सारे हो चुके हैं मेरे पास, प्लैंक्स भी बहुत सारे हो गए हैं और अपने पास जो है ना ओक भी बहुत सारी हो चुकी है। तो यहाँ से मुझे सीधा जाना है, अपना कोबल स्टोन उठाते हैं और सीधा निकलते हैं। वैसे ये रास्ता कहाँ जा रहा था यार, लेफ्ट वाला, मैंने इसे देखा नहीं। ये केव के अंदर जा रहा है, मुझे केव के अंदर नहीं जाना है अभी। वैसे देख लेता हूँ कितनी बड़ी है केव। ओके, यहाँ पर मुझे जो है ना कुछ काला काला सा नज़र आ रहा है, यानी कि यहाँ पर जो है ना शायद हमें कोल देखने को मिल सकता है, बट मुझे कोल नहीं चाहिए। यहाँ से चिकन उठाते हैं और जो है इसे नहीं मारूंगा यार, इसने जो है ना, वैसे मुझे ये समझ में नहीं आ रहा ये इतने सारे ब्लॉक्स ऊपर चढ़ के कैसे आ गया, मेरे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा। इसे मार देते हैं हम लोग और जो है ना इसमें से सामान लेते हैं और चलते हैं। वैसे यार जिस मतलब एक तरह से मैं कह सकता हूँ एक केव के अंदर से जो मैंने बनाया था एक अंदर अंडरग्राउंड बेस, और उसके अंदर से निकलने मुझे डर्ट लगाने पड़ रहे हैं, कोबल स्टोन लगाना पड़ रहा है ऊपर आने के लिए, बट ये ऊपर कैसे आ गया यार। वैसे मैंने जो है ना अभी जो ओक इकट्ठा करी है ना, सबसे पहले इसे प्लैंक्स में कन्वर्ट कर लेता हूँ। मेरे पास बहुत सारे हो चुके हैं यार, मतलब अगर मैं जैसे कुछ और भी चीज़ें बनाना चाहूँ ना तो मैं आराम से प्लैंक्स से बना सकता हूँ। तो मेरे पास इतने सारे प्लैंक्स हो चुके हैं, मुझे लास्ट एक वॉल बनानी है सिर्फ और सिर्फ प्लैंक्स से। तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, ये जो प्लैंक्स है ना इन्हें अपने पास रख लेता हूँ, सीड से भी एक्सचेंज कर लेते हैं और ये यहाँ पर इससे भी एक्सचेंज कर लेते हैं। तो मेरे पास जो है ना अभी प्लैंक्स ही प्लैंक्स हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले जो है ना वॉल बनाना स्टार्ट करते हैं। और जो है ना ये जो वॉल बनाऊंगा इसके साथ साथ जो है ना मैं एकदम डोर नहीं लगाऊंगा। मैं एक काम करूंगा, पहले पूरी की पूरी जो है ना एक तरह से वॉल बना लेंगे, यानी कि इसे पूरा का पूरा ढक देंगे और इसके बाद हम लोग जो है ना डोर बनाएंगे। बट मैं जो है ना इसे सबसे पहले कंप्लीट कर देता हूँ। ठीक है, मैंने जो है ना इसे कंप्लीट कर दिया है, बट यार ये जो है ना कुछ अजीब सा लग रहा है। कोबल स्टोन इधर की तरफ दिख रहा है और इधर की तरफ नहीं दिख रहा है। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से कोबल स्टोन हटा देता हूँ। बट कोबल स्टोन हटाने के बाद भी यार मुझे ऐसा लग रहा है ये सही नहीं लगने वाला है। तो देखो ये ऐसा लग रहा है शॉप बना दी मैंने, तो ये शॉप नहीं लगनी चाहिए यार। तो इसे जो है ना हम लोग एक तरह से डिज़ाइन देते हैं। देखो अब बढ़िया लग रहा है ना बिल्कुल।
तो ऐसा लग रहा था यार मैंने जो है ना शॉप बना दी, पर मुझे शॉप नहीं बनानी थी। और जो है ना कोबल स्टोन से एक तरह से हम लोग कह सकते हैं ना, अगर जैसे मैं कोबल स्टोन से पिकेक्स बनाता हूँ और वो बन जाती है स्टोन पिकेक्स, और स्टोन पिकेक्स से जब मैं प्लैंक्स तोड़ रहा हूँ ना तो वो टूट ही नहीं रहे यार। देखो कितनी देर लग रही है, और अगर हाथ से तोड़ूंगा तो भाई मुझे ऐसा लग रहा है साल लग जाएंगे, पर कोई नहीं। अभी जो है ना यहाँ से प्लैंक्स उठाते हैं और जो है ना डोर बनाना पड़ेगा, पर डोर बनाने के लिए तो यार मेरे पास प्लैंक्स ही बचे हैं। तो देखते हैं डोर कैसे बनता है। तो प्लैंक्स से बनाएंगे तो डोर बन जाएगा, वो भी 69। पर मुझे जो है ना ये वाला डोर बनाना था यार, मुझे ये वाला डोर काफ़ी बढ़िया लगता है, पर ये वाला स्टील वाला डोर भी नहीं बनाना है। ठीक है यार, हम लोग जो है ना अभी प्लैंक्स वाला डोर बना लेते हैं, ओक डोर जो इसका नाम है। तो ठीक है, ये वाला ओक डोर काफ़ी बढ़िया लग रहा है, पर इसे चेक करने पे ही पता चलेगा। ओके भाई ये बहुत बढ़िया है, पर मैं सोच रहा था यार ओक वाला अच्छा नहीं होगा, पर ये तो ब्लैक वाले डोर से भी बहुत अच्छा है। तो ये वाला डोर हो गया हमारा कंप्लीट। अब मुझे एक काम करना चाहिए, यहाँ से जो है ना सबसे पहले हम लोग ये क्राफ्टिंग टेबल उठाते हैं और अंदर में जो है ना कुछ डिज़ाइन देते हैं। मेरे पास जो है ना अभी दो दो बेड हैंगे, तो हम लोग जो है ना एक काम करेंगे, बेड को भी हम लोग जो है ना डिज़ाइन वाला बनाएंगे। पर एक काम करता हूँ, जो जो मेन मेन चीज़ें हैं ना सबसे पहले इन सबको हम लोग यहाँ रख देते हैं। एक क्राफ्टिंग टेबल यहाँ लगा दूंगा और एक चेस्ट यहाँ पर। वैसे एक चेस्ट से मेरा कुछ काम होने वाला नहीं है। चेस्ट कैसे बनती है एक मिनट चेक कर लेता हूँ। यहाँ से एक चेस्ट और ले लेता हूँ, जिससे जो है ना लार्ज चेस्ट बन सकती है हमारे लिए। तो ये ऐसे बनती है, तो मैं इसे बना लेता हूँ एक और इसे कंप्लीट कर देता है। वैसे ये बढ़िया लग रहा है, पर मैं सोच रहा हूँ इस लार्ज चेस्ट के अंदर कुछ सामान भी रख देता हूँ, जैसे वाइट वूल हो गया और रॉ चिकन की मुझे ज़रूरत पड़ेगी, सनफ्लावर भी रख देता हूँ। वैसे सनफ्लावर की मुझे ज़रूरत पड़ सकती है, मैं इसे अंदर रख लेता हूँ अपने पास ही। और ये प्रेशर प्लेट, यार मैं प्रेशर प्लेट भी नहीं रखना चाह रहा हूँ, इसको जो है ना हम लोग बाहर लगाएंगे। और स्टोन पिकेक्स जो है ना, अगर मेरे पास कोबल स्टोन नहीं बचता है तो मैं इसे रख देता हूँ यहाँ पर, कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। वूल भी रख देता हूँ, टॉर्च की ज़रूरत मुझे पड़ेगी, कोबल स्टोन रख देता हूँ, और ग्रेवल भी मुझे ज़रूरत पड़ सकती थी, पर मैं ग्रेवल रख देता हूँ। अभी ग्रेवल की मुझे ज़रूरत इतनी नहीं है। प्रेशर प्लेट नहीं रखनी मुझे, ये नहीं रखते हैं यार, ये भी अभी रख देते हैं यहाँ पर अपने पास ही। और यहाँ से मेरे पास अब कुछ नहीं बचा है। वैसे मैं सोच रहा हूँ और भी चीज़ रख सकते हैं। रॉ मटन हम लोग रख देते हैं, कभी भी यार खाने की ज़रूरत पड़ेगी तो खाने के लिए। वेट यार रात हो चुकी है, तो अपने जो है ना चेस्ट में से निकाल लेंगे और जल्दी से खा लेंगे। पर अभी जो है ना मुझे बेड फिट करना है, पर कहाँ पर लगाऊंगा ये तो बिल्कुल भी बढ़िया नहीं लग रहा है यार। यहाँ तो विलेजर आके सो जाएगा, ऐसा लगेगा विलेजर के लिए बनाया है, तो इसे भी यहाँ नहीं लगाते हैं। वैसे बेड लगाना मुझे सबसे ज़्यादा भारी लग रहा है, किधर की साइड लगाऊँ, ये भी बेकार है, तो यहाँ भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा। अगर हम लोग यहाँ पर पहले गेट बंद कर देता हूँ, कभी मॉब आ जाए। तो सबसे पहले एक काम करता हूँ, सो जाता हूँ। सुबह देखेंगे कि भाई हम लोग बेड कहाँ लगा सकते हैं। और भी क्राफ्टिंग टेबल बनाऊंगा, फिर मुझे ऑब्जर्वर भी बनाना पड़ेगा, और ये फर्नेस बनाना पड़ेगा, ये सब चीज़ बनाएंगे। इसके बाद देखेंगे कि हम लोग बेड कहाँ लगा सकते हैं। वैसे मैं बेड अभी जो है ना यहाँ से उठा लेता हूँ, क्योंकि मैं जो है ना सोच रहा हूँ, एक मिनट मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं एक बेड, वेट ये यहाँ पर कैसा है, वैसे मैं इसे मारूंगा नहीं क्योंकि मुझे फार्म भी बनाना है तो मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और जो है ना मैं ये वाला दूसरा बेड भी उठा लेता हूँ और यहाँ से क्राफ्टिंग टेबल भी उठा लेता हूँ। और जो है ना ये जो दोनों चीज़ें हैं इसे हम लोग बना रख देते हैं अपने हाउस के अंदर, ठीक है। ये यहाँ से उठाता हूँ। वैसे क्राफ्टिंग टेबल को इतना टाइम क्यों लग रहा है यार टूटने में? ठीक है, अब मैं काम करता हूँ, सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल रखेंगे और जो है ना डबल बेड बना देते हैं, जिससे हमें जो है ना एकदम सो जाए और जो है ना जल्दी जल्दी उठ जाएंगे। अभी ये अंदर कैसा है, अब अंदर आइए तो इसे पक्का मारूंगा मैं। भाई गया फार्म, मुझे नहीं फार्म बनाना, सबसे पहले मुझे इसे मारना था, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, एक बेड इस साइड लगा देता हूँ। हाँ अब ये बढ़िया लग रहा है। दूसरा बेड इसी के बराबर में बना देता हूँ मैं। वेट, ये इधर की साइड, नहीं नहीं नहीं, ये तो आगे लग गया। वैसे मुझे पीछे की तरफ लगाना है, ये आगे क्यों लग गया था, रुको, ये यहाँ पर अब लग रहा है ना कुछ बढ़िया। और इसके बराबर में हम लोग लगा देंगे अपनी क्राफ्टिंग टेबल और चेस्ट, और भी बहुत सारी चीज़ें अपने पास पड़ी हैं वो भी फिट कर देंगे। सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल यहाँ लगा देता हूँ और यहाँ पर हम लोग और चीज़ें भी लगा सकते हैं। वेट, ये कौन सी चीज़ है यार, इसे हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं, बहुत बढ़िया लगेगा। चेक करके देखता हूँ, ये अंदर की तरफ क्यों लग गया, ऊपर भी गलत लग रहा है यार। वेट, ये अब बढ़िया लग रहा है, मुझे इसके बराबर बराबर में लगाना है। वैसे मैं सोच रहा हूँ घर के अंदर तो नहीं आ गया ना, घर के अंदर तो नहीं आया होगा यार। मैं जो है ना इसे हटा देता हूँ और जो है ना एक काम करता हूँ, इधर की साइड भी जो है ना इसे फिट कर देते हैं। कोबल स्टोन वॉल है यार, वैसे बढ़िया लग रहा है भाई, मैं तो सच कह रहा हूँ, अपना जो है ना हाउस लग नहीं रहा कि सर्वाइवर के अंदर बना है। ओके, यहाँ पर से मैं कोबल स्टोन वॉल और बना लेता हूँ। मेरे पास छः हैं और छः के अंदर मैं काम कर सकता हूँ, इसके अंदर पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट ये हो गया तो ठीक है। अब मैं इसे दूर जाके देखता हूँ कितना बढ़िया लग रहा है ना। तो जो हमारा राइट साइड है वो जो ना थोड़ा सा कम लग रहा है, पर ठीक है यार, तो इतना जो ना सही रहेगा। तो मुझे एक काम करना चाहिए, मुझे जो है ना सबसे पहले सैंड की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मुझे जो है ना यहाँ पर से ग्लास भी बनाना है। पर अपना जो कोबल स्टोन की वॉल है ना, इसे हम लोग अपनी चेस्ट के अंदर रख देंगे, कभी अगली बार ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग इसे निकाल लेंगे। तो अभी मुझे जो है ना यहाँ पर कुछ सैंड मिल गई है, मुझे इस सैंड को कलेक्ट करना है। यहाँ पर पानी आ जाएगा, रुको। मुझे जो है ना ये जो ऊपर ऊपर की सैंड दिख रही है ना, वैसे ये जो सैंड है ये यहाँ पर बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर पानी भी है और साथ ही साथ सैंड भी मिल गई। और मुझे जो है ना यहाँ से ग्लास भी बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले वाली सैंड कलेक्ट करता हूँ। मेरे पास कितनी सैंड हो गई एक बार चेक भी कर लेता हूँ। वैसे सामने और भी सैंड है, वेट, इतनी सारी सैंड है, इस सबको कलेक्ट कर लूँगा। बाकी बची हुई जो है ना सीधा सीधा भाई अपनी जो है ना चेस्ट के अंदर डाल दूंगा। मेरे पास कितनी हो चुकी है एक बार चेक कर लेता हूँ मैं। तो सबसे पहले जो है ना ये दो कलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद देखता हूँ। यहाँ पर मेरे पास हो चुकी है थर्टीन, यानी कि अभी हमें और भी ज़रूरत है। यानी कि अगर हम लोग एक सैंड लगाते हैं तो हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्लास मिलने वाला है। तो ठीक है, मैंने जो है ना यहाँ से बहुत सारी सैंड कलेक्ट कर लिया है। अब मुझे एक काम करना चाहिए, अपने जो है ना सबसे पहले यहाँ पर ग्लास लगाने पड़ेंगे।
ओके, यहाँ पर लगाऊंगा मैं इस साइड में। तो मुझे जो है ना सबसे पहले ग्लास बनाना पड़ेगा। फर्नेस, ओके भाई फर्नेस मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है ग्लास के लिए, तो 3 फर्नेस सही रहेंगे। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर से और भी चीज़ें बना सकते हैं। मुझे कॉम्पोस्टर की ज़रूरत पड़ेगी। कॉम्पोस्टर से आप लोग सोच रहे होंगे कॉम्पोस्टर का क्या काम है। कॉम्पोस्टर से ये हो सकता है मैं जो है ना यहाँ पर से एक बढ़िया सी चीज़ बनाने वाला हूँ, वो भी अपनी जो है ना घर के ऊपर, तो वो भी आप लोग देखना। पर यहाँ पर से मुझे स्लैब की ज़रूरत पड़ेगी और कॉम्पोस्टर मुझे कम से कम छः चाहिए होंगे। छः तो बढ़िया रहेंगे यार, हाँ छः सही रहेंगे, अभी इतना सही है। प्रेशर प्लेट की भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी जो मैं अपने घर के बाहर लगाऊंगा, यानी कि जो ना ऐसे करके बचती रहेगी। एक बार चेक कर लेते हैं प्रेशर प्लेट होती कैसी है। तो यहाँ पर मैं प्रेशर प्लेट लगा देता हूँ। देखो प्रेशर प्लेट बहुत बढ़िया लग रही है, ये जो है ना बार बार दबती रहती है, तो मैं एक काम करता हूँ इसे बाहर लगा देता हूँ। इधर की साइड जो है ना बहुत सारी प्रेशर प्लेट लग सकती है, एक बार इधर भी लगा देता हूँ। और वेट, यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा बीच में गैप आ रहा है यार, चलो ठीक है यार जो भी है। तो अभी जो है ना प्रेशर प्लेट मैंने यहाँ पर लगा दी है, तो 3 प्रेशर प्लेट से तो कुछ होने वाला नहीं है, मुझे और भी प्रेशर प्लेट चाहिए होगी। और ये हो गई प्रेशर प्लेट, कम से कम 16, 17, 18, एक और, एक और लास्ट, तो 18 के अंदर हमारा काम हो जाएगा जहाँ तक मुझे लग रहा है। ओके भाई रात होना स्टार्ट हो गई, कभी भी पता नहीं चलता यार, इतनी जल्दी जल्दी यहाँ पर रात हो जाती है, बारिश पड़ जाती है, पता ही नहीं चलता। तो यहाँ पर अपने पास तो घर तो रेडी हो चुका है। और मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर जो है ना प्रेशर प्लेट लगा देता हूँ, अपने गेट के पास नहीं लगाऊंगा, ये जो वॉल यहाँ पर है ना इनके पास लगा देता हूँ। और जो है ना यहाँ पर से मैं कम से कम 2 बारी तो लगा देता हूँ, ठीक है। ये हो गई यहाँ पर। और इधर की साइड भी मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर भी 2 बारी लगा देता हूँ। वैसे ये वाली जो जगह है ये काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। और जो है ना ये वाली लेफ्ट साइड वाला जो हमारा घर है, यानी कि जो लेफ्ट साइड है इसके घर की, ये जो है ना काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, और जो राइट साइड है ये बहुत कम है। पर ये ऐसा क्यों है मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है। ठीक है, हम लोगों ने यहाँ पर प्रेशर प्लेट लगा दी है बहुत सारी, और ये हो चुका है कंप्लीट। वैसे ये बच भी रही है यार, देखो ये जो है ना ऐसा लग रहा है ये बच भी रही है, और साथ ही साथ जो है ना ये दब भी रही है। वैसे क्या है यार, ये प्रेशर प्लेट है क्या है? तो ठीक है, ये इसके ऊपर जो है ना प्रेशर पड़ रहा है तो ये नीचे की तरफ हो रही है। तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से सो जाता हूँ, और सुबह उठकर यार मुझे जो है ना यहाँ पर अपने घर के अंदर और भी चीज़ें लगानी है। जैसे फर्नेस भी मैंने जो है ना अभी फिट नहीं करा है, और जो है ना यहाँ पर चेस्ट तो लग भी चुकी है, वैसे एक ही चेस्ट लगी है। और जो है ना मैं सबसे पहले ये वाली जो है ना बीच की साइड से हटा देता हूँ, जिससे जो है ना मैं जंप कर रहा था तो मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा था क्योंकि मुझे प्रेशर प्लेट रोक रही थी। और जो है ना यहाँ पर मैं और क्या क्या चीज़ बना सकता हूँ, सबसे पहले चेस्ट बना लेता हूँ। तो ऐसे ही बनती है ना चेस्ट। देखो यार मुझे चेस्ट भी बनानी आ गई, कम से कम 4 चेस्ट तो मुझे चाहिए, या फिर इससे भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है। पर अभी जो है ना मुझे 2 चेस्ट की ज़रूरत है लार्ज वाली, तो इसके लिए मुझे 4 चाहिए होंगी स्मॉल वाली चेस्ट। तो ठीक है, कंप्लीट हो चुका है। फर्नेस यहाँ पर मैं एक बार लगा देता हूँ, जैसे मुझे फर्नेस की ज़रूरत पड़ेगी, पर एक अलग फर्नेस सही नहीं रहेगा यार। मैं सोच रहा हूँ इसे हटा देते हैं, इसकी जगह हम लोग लगा देंगे क्राफ्टिंग टेबल। तो ये इससे स्टोन पिकैक्स से तो टूट जाएगा ना, हाँ जल्दी से टूट गया। और यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, यहाँ लगा देता हूँ मैं क्राफ्टिंग टेबल। तो इसके लिए हमें इन्वेंट्री में जाना है और यहाँ से प्लैंक्स रख देने हैं और क्राफ्टिंग टेबल तैयार। और इसे हम लोग लगा देंगे सामने की तरफ में। और अपने पास जो है ना कोल भी है, कोल चेस्ट के अंदर डाल दूंगा, ज़रूरत तो पड़ी जाएगी बाद में।
अपने पास तो तीन तीन चेस्ट हो चुकी है, यहाँ पर तीन फर्नेस और लगा देता हूँ जो बराबर में ही रहेगा बिल्कुल। देखो कितना बढ़िया लग रहा है, धीरे धीरे भाई बिल्कुल सही लग रहा है। यहाँ पर और क्या क्या चीज़ हो सकती है यार, सबसे पहले मटन खा के सोचता हूँ मैं। तो यहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं, वैसे मेरे पास जो है ना अभी इन्वेंट्री में जो है ना कुछ खाना भी पड़ा है। मैं सोच रहा हूँ अगर खाना लगा दे तो अच्छा रहेगा, पर खाना लगाने से पहले एक काम करता हूँ, सबसे पहले हम लोग जो है ना विंडो बना लेते हैं, जो हमारी ग्लास की विंडो बनेगी। और मैंने जो है ना फर्नेस के अंदर जो है ना ग्लास भी तैयार नहीं करा क्योंकि अभी मैंने जस्ट अभी लगाया बिल्कुल। तो हम लोग जो है ना यहाँ से चार ब्लॉक तोड़ देंगे। चार ब्लॉक तोड़ने के बाद मुझे यहाँ पर तो सैंड मिल चुकी थी, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से जो है ना सबसे पहले सैंड अपनी इन्वेंट्री में से हटा के अपने पास रख लेता हूँ और जो है ना फर्नेस के अंदर लगा देते हैं हम लोग जो है ना कुछ सैंड। और मेरे पास जो है ना तीन तीन फर्नेस है, तो यहाँ पर कोल लगा देता हूँ, जिसके यार हमारा जो ना ग्लास बन के रेडी हो चुका है। अब मुझे एक काम करना चाहिए, मेरे पास दो दो फर्नेस और हैं, तो यहाँ से थोड़ा सा कोल भी ले लेता हूँ और यहाँ पर अपना ग्लास तैयार है। तो मैं काम करता हूँ, इतने सारे ग्लास तो हो चुके हैं मेरे पास। मैं जो है ना सबसे पहले कोल रख देता हूँ यहाँ पर से अपने जो है ना सबसे पहले चेस्ट के अंदर, क्योंकि मुझे कोल की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है कभी भी। और मेरे पास जो है ना कोल भी बहुत कम है, सैंड भी रख देता हूँ। बहुत सारी चीज़ें मेरे पास आएंगी, पर अभी जो है ना इन सब की मुझे ज़रूरत नहीं है। मैंने कोबल स्टोन भी रख दिया है। अपने पास जो है ना घर बहुत बढ़िया बन चुका है। अब मुझे जो है ना यहाँ से वॉल भी बनानी पड़ेगी। ओके ये कंप्लीट हो चुका। भाई तू यहाँ क्यों आ जाता है यार बार बार, ये मेरा घर है, तू अभी यहाँ से जा। मुझे यहाँ पर क्या करना है, इसे भी तोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है ना मेरी क्राफ्टिंग टेबल भी आ रही है, बट मैं इसकी टेंशन नहीं लूँगा। क्राफ्टिंग टेबल बिल्कुल अलग है, बाहर से जो है ना क्राफ्टिंग टेबल दिखने वाली भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग ग्लास भी लगा देंगे। तो ठीक है, ये वो लास्ट था हमारा। और ये एक मिनट, ये टूटा क्यों नहीं यार, ये जो है ना बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहा है। शायद गोल्डन पिकेक्स से जो है ना ये जल्दी टूट जाएगा, पर कोई नहीं। अब यहाँ पर जल्दी से यार ग्लास लगा देता हूँ। तो ठीक है, अब देखो कितना बढ़िया लग रहा है। इसे बाहर जाके देखें तो कितना अच्छा लग रहा है ये। यहाँ पर अगर हम लोग दो तीन लाइटें और लगा देना तो इससे और बढ़िया बन जाएगा। पर अपने पास जो है ना फर्नेस अभी भी चल रहा है, तो ठीक है इसे जलने देते हैं, पर इसमें क्या बनना है इससे मुझे भी नहीं पता है। तो अब जो है ना जल्दी से हम लोग जाके सो जाते हैं। और भी अभी यहाँ पर हमें काम करना पड़ेगा। अब सबसे पहले मुझे जो है ना अपनी छत पर जाना पड़ेगा और वहाँ पर जाके मुझे और भी चीज़ें लगानी पड़ेंगी। बट इसे भी हम लोग जो है ना यहाँ पर से है बेल लगा देते हैं, जो यहाँ पर हमारा खाना रहेगा। पर ये उल्टा यहाँ पर क्यों लगना स्टार्ट हो गया है? तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर जो है ना बस ये चीज़ लगा देते हैं। जैसे हमारे पास खाना वाना तो है ही, तो एक काम करेंगे, यहाँ पर हमारे पास खाना हो गया, तो अगर हमें खाने की ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग इसे आराम से क्राफ्ट कर लेंगे और इसके बाद हम लोग इसे खा लेंगे। बट अभी जो नहीं ये थोड़ा सा उल्टा लग चुका है, पहले तो इसे मैं सीधा कर देता हूँ। ठीक है, ये ऊपर वाली लाइन और बची है, इसे भी मैं कंप्लीट सीधा कर देता हूँ पूरा। तो ये सीधा होना चाहिए। वेट, ये फिर से दोबारा सीधा नहीं हो रहा है, रुको इसे, वेट मैं समझ गया इसे सीधा कैसे करना था। मुझे नीचे वाले ब्लॉक से टच करके लगाना था, तो ये सीधा हो चुका है। अब मुझे ऊपर जाना है, पर ऊपर जाने के लिए मुझे अपना घर बंद करना पड़ेगा भाई, कुछ और ना आ जाए। पर अपने पास जो ना यहाँ पर देखना पड़ेगा कौन कौन से ब्लॉक हैं ऊपर जाने के लिए। तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ से अगर हम लोग प्लैंक्स की थोड़ी मदद ले लें तो ठीक रहेगा ना। वैसे प्लैंक्स बहुत देर में टूटते हैं, पर अगर टूट ही है तो ठीक है, चलो।
मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। अब मुझे जो है ना यहाँ पर से लगाना पड़ेगा कॉम्पोस्टर, बट कॉम्पोस्टर हम लोग इधर की साइड लगाएंगे, तो इसके ऊपर तो कॉम्पोस्टर नहीं लग रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, प्लैंक्स के ज़रिए से ऊपर की तरफ लगाना स्टार्ट करता हूँ। तो ठीक है, ये जो है ना ऊपर की तरफ लगना स्टार्ट हो चुका है। मुझे प्लैंक्स बाद में हटाने पड़ेंगे, पर जो है ना अभी इसके ऊपर लगाना पड़ेगा। तो एक मिनट, एक मिनट, ये फिट। तो चलो एक और कॉम्प, एक मिनट यार, ये दोबारा से गलत क्यों लग जाता है मेरे से। तो मुझे एक और प्लैंक्स चाहिए जिससे ऊपर जा सकूं, एक और, और यहाँ पर एक प्लैंक, और ये हो गया लास्ट कॉम्प। एक मिनट, एक मिनट, एक लास्ट यहाँ पर कॉम्पोस्टर। अब मुझे ये सारे के सारे प्लैंक हटाने पड़ेंगे। ठीक है, ये सारे के सारे प्लैंक मैंने हटा लिए हैं। अब मुझे जो है ना इसके ऊपर लगानी पड़ेगी अपनी camp fire. But camp fire बनाने के लिए मुझे चाहिए होगी crafting table. But crafting table कहाँ है मेरी? ये रही। और यहाँ पर मुझे बनाने के लिए थोड़ी सी स्टिक चाहिए होगी। स्टिक मेरे पास हो चुकी है। मुझे कोल चाहिए होगा, बट कोल ये रहा मेरे पास हैगा। तो मुझे जो है ना कोल थोड़ा सा ध्यान से रखना पड़ेगा। कोल यहाँ रखना है मुझे, ऑक लोग यहाँ रखना है, और यहाँ पर से लगानी पड़ेगी मुझे स्टिक, एक ऊपर और एक राइट में, एक लेफ्ट में। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा इसे कर लेता हूँ मैं, और ये एक लेफ्ट में एक राइट में बन चुकी है अपनी कैंप फायर। अब मुझे एक काम करना पड़ेगा, जल्दी से कैंप फायर मुझे लगानी पड़ेगी ऊपर की तरफ में, और उस कैंप फायर के अंदर भी मुझे डिज़ाइन देना पड़ेगा। तो ठीक है यार, मैंने जो ना इस बार कोबल स्टोन का काम लिया है, और ये कैंप फायर यहाँ क्यों नहीं लग रही? वेट, मैं इसके ऊपर कुछ भी नहीं लगा पा रहा हूँ यार, रुको, मुझे जो ना इसे थोड़ा डिज़ाइन देना पड़ेगा। तो ये डिज़ाइन भी बन जाएगा और साथ ही साथ अपने प्लैंक्स भी लग जाएंगे। मैं नीचे ना गिर जाऊँ, रुक जाओ एक मिनट। ये यहाँ से डिज़ाइन हो गया, इसे भी तो एक मिनट पे यार वेट, मैं यहाँ पर से ही लगाऊंगा, मैं ऊपर नहीं जा रहा। ये यहाँ पर और ये यहाँ पर, यहाँ से मैं कोबल स्टोन हटा देता हूँ। देखो ये लास्ट में बहुत ज़्यादा बढ़िया लगने वाला है। इसके अंदर से जो ना ऐसा लगेगा धुआं उठेगा और ऐसा लगेगा भाई हमारे घर के अंदर खाना बन रहा है, या फिर ऐसा भी लग सकता है कि हमारे जो है ना घर के अंदर कुछ ना कुछ तो मेक हो रहा है, जब इसे जो है ना यहाँ पर से कुछ धुआं निकल रहा है। पर ठीक है, अब मुझे यहाँ पर लगाने पड़ेगा camp fire. But camp fire यार यहाँ पर एक ऐसा लगेगा, रुक जाओ, मुझे एक और यहाँ पर एक ब्लॉक लगाना पड़ेगा जिससे हमारा जो एक तरह से कैंप फायर लग जाएगा। रुक जाओ, यहाँ पर एक काम करता हूँ, वेट लग गया। अब यहाँ पर एक काम करता हूँ, इस कोबल स्टोन को तोड़ देता हूँ। और वेट, अबे अबे पड़ गई भाई, एक मिनट, अबे यार ये कैसा हटेगा, मटन खाना पड़ेगा, मटन प्लीज़ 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 यार, ये आग क्यों लग रही है। चलो ठीक है, ख़त्म। और देखो कितना बढ़िया लग रहा है। अब मुझे एक काम करना पड़ेगा, स्टोन यहाँ से सारा का सारा हटा देते हैं। ओके गाइस, अपना जो घर है वो कंप्लीट रेडी हो चुका है। और यहाँ से देखो कितना बढ़िया लग रहा है। यहाँ से देखो ऐसा लग रहा है जो ना धुआं निकल रहा है, शायद अंदर खाना बन रहा होगा, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर मैंने जो ना कैंप फायर लगा दिया है और कैंप फायर की मुझे ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हम लोग और भी चीज़ें लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, प्लैंक लगा देता हूँ। ये तो डिज़ाइन में बनाना नहीं चाह रहा था, पर मैं बार बार ऊपर चढ़ चढ़ के गया तो एक तरह से डिज़ाइन भी बन गया।
तो ये एक काम करता हूँ, यहाँ भी मैं एक, अ, लगा देता हूँ प्लैंक और यहाँ पर लगा देता हूँ कोबल स्टोन। तो ठीक है, ये लास्ट था अपना कोबल स्टोन भी बन के तैयार और प्लैंक भी बन गया। तो गाइस देखो ऐसा लग रहा है ये इसके ज़रिए अपना घर खड़ा हुआ है, पर ऐसा कुछ नहीं है, पर ये एक डिज़ाइन हो चुका है। तो गाइस आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। और गाइस अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। और गाइस इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर लेना। तो मिलता है अगली नई वीडियो में। Good bye.